क्या आप भी हर रोज़ एक ही तरह का नाश्ता खाते खाते बोर हो गए हैं? तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। ये रेसिपी खाने में जितना लाजवाब है ना, बनाने में कहीं ज़्यादा आसान है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए आलू। तो मैं यहाँ दो कच्चे आलू का इस्तेमाल की हूँ। सबसे पहले आलू को धो लीजिए और छील लीजिए और छीलने के बाद इसे मैं ग्रेट कर ली हूँ। ग्रेट करने के बाद इस आलू को आप दो से तीन बार पानी में अच्छे तरीके से धो लीजिए ताकि आलू का स्टार्च सभी निकल जाए। तो देखिए मैं यहाँ आलू को अच्छे तरीके से ग्रेट करने के बाद पानी में धो दी हूँ और धोने के बाद अभी भी मैं इसे पानी में डाल के ही रखी हूँ। तो आप भी पानी में डाल के ही आलू को रखें ताकि आलू काले ना पड़े। अब देखिए आलू को कैसे ग्रेट करना है, तो ये जो मोटे वाले ग्रेटर होते हैं ना, उससे आप बिल्कुल भी आलू को ग्रेट मत कीजिएगा। ये जो पतले वाले साइड में ग्रेटर होते हैं, इस ब्लेड से आप आलू को ग्रेट कीजिएगा। मोटे वाले से ग्रेट कीजिएगा तो आलू को कुक करने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। अब मैं गैस पर रखूँगी एक पैन या फिर कढ़ाई रखिए और उसमें मैं डालूँगी दो चम्मच के करीब तेल। आप तेल कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, रिफाइंड ऑयल या फिर कड़ू तेल या कोई भी तेल आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जब तेल गर्म हो जाए तो मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच के करीब जीरा, तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च और एक चम्मच के करीब मैं यहाँ डालूँगी सरसों। अगर आपको सरसों खाना पसंद नहीं है तो आप यहाँ तिल का इस्तेमाल करें। तिल में आप काले तिल या फिर सफ़ेद तिल दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच, मतलब एक से दो बड़ा चम्मच मैं इसमें डाली हूँ Chilli flakes. तो देखिए ये तेल कितना ठंडा है कि Chilli flakes डालने पे भी ये नहीं जल रहा है। तो इस प्रोसेस को करते समय गैस का फ्लेम एकदम लो रखें और लो फ्लेम पे इन सभी खड़े मसालों को आप भून लें। जब एक से दो मिनट में ये खड़े मसाले अच्छे तरीके से भून जाए तो मैं इसमें डालूँगी दो कप पानी। पानी डालने के बाद अब मैं इसमें डाली हूँ आधा छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। नमक डालने के बाद इसको एक बार मिक्स कर दीजिए और मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर दें क्योंकि पानी में जल्दी उबाल आ जाए। तो पानी में जब तक उबाल नहीं आता तब तक आप इसे कुक कर लें। तो देखिए अब पानी अच्छे तरीके से उबल रहा है। तो अब मैं इसमें डालूँगी ग्रेट किया हुआ आलू। आलू को डालते समय आप जिस पानी में आलू को रखे थे उसमें से आलू को छान लें, फिर ये उबलते हुए पानी में आलू को डाल दें। आलू को डालने के बाद गैस का फ्लेम लो कर दें और लो फ्लेम पे आलू को बस दो से तीन मिनट के लिए हम पकाएंगे। तो देखिए जब आलू अच्छे तरीके से उबल जाए और दो मिनट हो जाए तो अब मैं इसमें डालूँगी एक कप के करीब सूजी। तो मैं यहाँ सूजी बारीक वाला इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास बारीक वाला सूजी नहीं है तो उसको एक बार अच्छे तरीके से मिक्सर में डाल के पीस लें। सूजी डालने के बाद आप इसको अच्छे तरीके से मिक्स कीजिए ताकि इसमें कोई भी लम्स या गुठलियाँ ना बने। इस रेसिपी को बनाते समय सूजी और पानी का रेशो को थोड़ा ध्यान में रखिएगा। तो देखिए मैं यहाँ दो कप पानी इस्तेमाल की थी, इसीलिए मैं यहाँ एक कप सूजी का इस्तेमाल की हूँ।
सूजी डालने के बाद गैस का फ्लेम लो कर दे और लो फ्लेम पे सूजी को अच्छे तरीके से पकने दे। अब देखिए, अगर आपको लगे कि सूजी में थोड़ी सी भी लम्स या फिर गुठलियाँ बनी हैं तो उसे ग्लास की मदद से अच्छे तरीके से मैश कर लें। यहाँ पे आप पोटैटो मैशर का इस्तेमाल मत कीजिएगा, ग्लास के ही हेल्प से आप इसे मैश कीजिएगा और इनके जितने भी लम्स या फिर गुठलियाँ हो उसे ठीक कर सकते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि जब हम गरम-गरम पानी में सूजी को डालते हैं तो उसमें लम्स या गुठलियाँ बनने का चांस थोड़ा बढ़ जाता है, इसीलिए आप घबराएं नहीं, ग्लास की मदद से उसे अच्छे तरीके से मैश कर दें ताकि सारे गुठलियाँ ठीक हो जाएं। अब हमें सूजी को पकाना है तो सूजी को पकाते समय गैस का फ्लेम लो करें और लो फ्लेम पे हम सूजी को तब तक पकाएंगे जब तक सूजी पैन को अच्छे तरीके से ना छोड़ने लगे। तो देखिए, अब सूजी अच्छे तरीके से पक गया है। तो अब मैं इसमें डाली हूँ थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया की पत्ती और इसे डालने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। तो देखिए, ये सूजी पका मतलब कितने अच्छे तरीके से पकी है कि पैन को अच्छे तरीके से छोड़ दी है। तो अब हम एक थाली लेंगे और इस थाली में हम सूजी वाले बैटर को निकाल लेंगे और सूजी के बैटर निकालने के बाद थाली में अच्छे तरीके से चारों तरफ फैला देंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। तो इस सूजी वाले बैटर को हम थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं, तब हम इसके आगे के प्रोसेस करेंगे। तो देखिए, अब सूजी थोड़ी ठंडी हो गई है। ठंडी का मतलब ये नहीं कि पूरा ठंडा करना है, आपके हाथ के सहने भर इसको ठंडा कर लेना है। तो देखिए, अभी अच्छे तरीके से ठंडा हो जाने के बाद अब हम हाथ में लगाएंगे थोड़ा सा तेल और तेल लगाने के बाद इस सूजी वाले बैटर को हम थोड़ा सा मसल के चिकना करेंगे। इसको मसलने से आप जो भी रेसिपी बनाइएगा उसमें किसी भी प्रकार का क्रैक नहीं आएगा, इसीलिए आप इसे मसल के चिकना कर लें। अब मैं लूँगी हाथों में थोड़ा सा सूजी वाला बैटर और उसको अच्छे तरीके से हम गोल करेंगे। तो देखिए, गोल करने के बाद अपने फिंगर को उसके अंदर डालिएगा और एक गोल बना लीजिएगा। तो देखिए, जिस तरीके से वड़ा बनता है ना, उसी तरीके से हम इसे बना कर तैयार करेंगे। तो देखिए, कितने अच्छे तरीके से ये बन जा रहे हैं। तो सेम प्रोसेस से मैं यहाँ सारे बना के तैयार कर लूँगी। तो देखिए, मैं यहाँ इतने सारे बना ली हूँ। तो चलिए अब हम इसे फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए सबसे पहले गैस पर रखें तेल और तेल को अच्छे तरीके से गर्म हो जाने देंगे। हम इसे फ्राई करते समय तेल का टेम्परेचर अच्छे तरीके से, जब तक तेल गर्म ना हो जाए ना, तब तक आप इसे में मत डालिएगा। देखिए, एक बार में आप करीबन तीन से चार ही डालिए ताकि ये अच्छे तरीके से फ्राई हो। देखिए, इस रेसिपी को बनाते समय तेल का गर्म होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम इस रेसिपी को सूजी से बना रहे हैं। तो सूजी भी हमने पहले अच्छे तरीके से पका लिए थे, आलू भी हमारा पक चुका है, तो इसको पकाने का तो कोई ज़रूरत ही नहीं है, बस इसे हमें फ्राई करना है। तो फ्राई करने के लिए ही हमें तेल को अच्छे तरीके से गर्म करना होगा। और इसे डालने के बाद आप इसे तुरंत ना पलटे, एक से दो मिनट के लिए इसे छोड़ दें। गैस का फ्लेम मीडियम कर दें और इसे एक से दो मिनट के लिए छोड़ दें। जब ये तेल में घूमने लगेंगे ना, तभी आप इसे पलटिएगा। तो देखिए, मैं इसे अच्छे तरीके से फ्राई कर ले रही हूँ।
तो बस इसे हम जिस तरीके से वड़ा होता है ना, बस उसी तरीके से इसे गोल्डन फ्राई होने तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए अब ये अच्छे तरीके से फ्राई हो गए हैं तो हम इसे कढ़ाई के साइड में लेके आएंगे ताकि इसका जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल हो वो बाहर निकल जाए। तो बस इसी तरीके से हम सभी को फ्राई कर लेंगे। तो चलिए सेम प्रोसेस से मैं सभी को निकाल लेती हूँ और फिर से मेरे पास जितना बचा हुआ मैं सभी को फ्राई कर लेती हूँ। तो लीजिए मैं यहाँ सभी को फ्राई कर ली हूँ और बन गया है हमारा आलू और सूजी का बहुत मज़ेदार सा नाश्ता। रेसिपी बहुत क्रिस्पी बनती है, तो आज से पहले अगर आपने इस तरीके का घर पे नाश्ता नहीं बनाया है तो ज़रूर बनाइएगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।